Hi everyone, welcome to my YouTube channel. हमारा आज का टॉपिक है derive expression for electric field due to disc of charges. So ये रहे लर्निंग स्टेप्स। फर्स्ट ऑफ हम फर्स्ट स्टेप में देखेंगे draw two concentric circles on the disc. हम एक डिस्क पे दो कंसेंट्रिक सर्कल ड्रॉ करेंगे। स्टेप नंबर टू में highlight two symmetrically equal surface element, दो सरफेस एलिमेंट चूज करेंगे हम जी डिस्क के ऊपर। और उसके बाद write electric field due to each surface element, और दोनों सरफेस एलिमेंट की वजह से हम क्या करेंगे, Electric Field निकालेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे जी, find magnitude of resultant of electric field, दोनों एलिमेंट के Electric Field का मैग्नीट्यूड मालूम करेंगे। और एंड पे हम क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे रिजल्टेंट Electric Field को फॉर होल डिस्क। तो ये थे स्टूडेंट्स लर्निंग स्टेप्स। चलिए अब मैथमेटिकल डेरिवेशन की तरफ बढ़ते हैं। So let us consider we have a disc of centre O and radius R. तो ये हमारे पास एक डिस्क है, इसमें इसका सेंटर ओ है और इसका ये रेडियस क्या है, ये आर है, ठीक है। Now let us consider a central axis which is passing through its centre. तो ये देखें, ये जो लाइन डॉटेड नज़र आपको आ रही है, ये क्या है, ये एक सेंट्रल एक्सिस है जो कि इस सेंटर से भी पास हो रहा है, ठीक है, हो गया। इसी पॉइंट, इसी सेंट्रल एक्सिस के ऊपर हमने कोई पॉइंट कंसीडर करना है और बाद में यही इसी के ऊपर हमने Electric Field intensity को फाइंड करना है। अच्छा जी, now draw two concentric circle on the surface of disc as shown in figure. तो ये देखें जी, दो सर्कल आपने ड्रॉ करने हैं, ये पहला सर्कल है, ये दूसरा सर्कल है, लेकिन दोनों का सेंटर सेम होना चाहिए, ओ पॉइंट ही होना चाहिए। तो ये हमने इसके ऊपर खुद ही ड्रॉ कर लेने हैं, ठीक हो गया जी। अब let omega is the radius of outer circle and d omega is the width between two circle. तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये आउटर सर्कल का क्या है, रेडियस है, और इन दो सर्कल्स के दरमियान जो स्पेस है, जो फासला है, जो इसकी विड्थ है, उसको हमने क्या बोला है, डी ओमेगा बोला है, ठीक हो गया जी स्टूडेंट। ये हमने चीज़ें सपोज कर लेनी है। ओके जी, now consider two surface element L and M symmetrically equal on the diameter. अब हमने यहाँ पे दो सरफेस एलिमेंट कंसीडर करनी है, एक का नाम एल और एक का नाम एम रखना है, ठीक है। ये देखें जी, ये एक सरफेस एलिमेंट है, ठीक है जी, इसका नाम हमने एल रख दिया, ठीक है। और इसी तरह दूसरी साइड पे भी लेना है, ये जी दूसरी साइड पे भी आ गई, तो ये देख रहे हैं कि ये दूसरी साइड पे सरफेस एलिमेंट हमने ली है, इसका नाम हमने एम रख देना है। ओके, ठीक हो गया यहाँ तक। अब हम आगे बढ़ते हैं।
अच्छा जी, ये जी वो पी वो पॉइंट है। Now let let dq is the small amount of charge in the surface element of area dA. So ये जो इसके, ये जो सरफेस है ये ब्लैक सी आपको नज़र आ रही है। तो सपोज़ हमने कर लेना है कि इसके अंदर जितना चार्ज आ गया वो उसकी वैल्यू कितनी है, वो डी क्यू है। और ये जो ब्लैकनेस स्पॉट्स आपको नज़र आ रहा है, इसका जो आ रहा है, इसका जो एरिया है ना, ये सपोज़ हमने किया है ये डी ए है। तो अब सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होगी, आपने डी क्यू को और डी ए को आपस में क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, और यहाँ से आपने डी क्यू की वैल्यू निकाल लेनी है। तो D Q is equal to sigma times D A, ये आपके पास इक्वेशन आ जाएगी। बड़ी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, मज़ीद अब आगे हम बढ़ते हैं जी। अब हम जानते हैं कि आर्क लेंथ क्या होती है। आर्क लेंथ स्टूडेंट्स आप जानते हैं S is equal to R theta, बड़ा फेमस फार्मूला है। तो उसी तरह हम इसको उसी रेफरेंस से लिखेंगे, arc length is equal to R multiply by theta. अब हमारे वाले केस में ये, ये जो रेडियस है, हमारे वाले केस में हमने रेडियस इसको सपोज किया था ओमेगा, तो रेडियस की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओमेगा आ जाएगा, और इस थीटा की जगह ये डी अल्फ़ा आ जाएगा, जबकि ये डी अल्फ़ा ये दो रेडियाई के दरमियान एंगल है। ये जो आप ब्लू कलर की दो लाइनें देख रहे हैं, तो ये बेसिकली इन्हीं इन्हीं सर्कल्स के दो रेडियाई हैं, तो इन्हीं के दरमियान जो एंगल बन रहा है दैट इज़ डी अल्फ़ा। ठीक हो गया स्टूडेंट। तो ये यहाँ पे हमने इस हिसाब से इक्वेशन को लिख लिया। अब आपने क्या करना है, अब area of area of element क्या निकलेगा, यानी ये जो ब्लैकनेस है इसका एरिया कैसे निकलेगा। तो एरिया का बेसिक फार्मूला क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ। तो यहाँ पे हम आर्क लेंथ लेंगे लेंथ की बजाय, और विड्थ लेंगे फार्मूले में। तो जी आर्क लेंथ अभी आप ऊपर निकाल के आए हैं, ओमेगा टाइम्स डी अल्फा, ये यहाँ आप वैल्यू पुट कर देंगे। ये देखें जी, ये यहाँ भी एक्सप्लेन किया गया है। तो यहाँ देखें जी, ये आर्क है, ठीक है, और ये इसके दो रेडियाई हैं। रेडियस क्या है, ओमेगा है, विड्थ इसकी क्या है, डी ओमेगा है, और ये एंगल क्या है, अल्फा। इन तीनों को आपने मल्टीप्लाई कर देना। ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ है। तो क्या आ जाएगा इस, ये जो इतना आपके पास ये नज़र आ रही है आपको एक आर्क, इसकी लेंथ एरिया, इसका सरफेस एरिया आ जाएगा, ठीक है। अब ये वा-, वापस आपने ये वाली वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करनी है, इधर पुट करनी है, ठीक है जी। तो ये आपके पास आ जाएगा, therefore small charge become as D Q is equal to sigma times omega D alpha D omega, ठीक हो गया। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, ये, अ, चार्ज की मिकदार आ गई। अब आगे बढ़ते हैं।
ओके जी, ये P फर्ज कर लिया वो पॉइंट है जिसके ऊपर क्या करना हम चाहते हैं, P पॉइंट के ऊपर हम Electric Field intensity या Electric Field की वैल्यू मालूम करना चाहते हैं इस L एलिमेंट की वजह से और इस M एलिमेंट की वजह से। ये जो P पॉइंट है ये ओरिजिन से या सेंटर से समझ लें कि ये Z फासले के ऊपर है, Z हाइट के ऊपर पड़ा हुआ है, ठीक है। तो Electric Field की डायरेक्शन यहाँ से इस पॉइंट के ऊपर क्या होगी, आपने इसको ज्वाइन कर देना है इसके साथ और आगे प्रोसीड कर देना है। इसी तरह ये M वाला जो एलिमेंट होगा इसका पॉइंट P के ऊपर Electric Field क्या होगा, किस डायरेक्शन में होगा, आपने इसको ज्वाइन कर देना है और आगे क्या कर देना है, प्रोसीड कर देना है, ठीक हो गया जी। और यहाँ से लेके यहाँ तक के डिस्टेंस को आपने आर कहना है, ठीक हो गया। अब ये जो डी ई की वैल्यू होगी डी ई एल, यानी इस एलिमेंट की वजह से जो Electric Field होगा इस पॉइंट के ऊपर वो इस डायरेक्शन में तो होगा, लेकिन उसका मैथमेटिकल फॉर्म क्या होगा, and the mathematical form of electric field is given as D E L equals K D Q upon R square, ये इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू होगी। इसी तरह आपने दूसरे एलिमेंट की भी वैल्यू निकाल लेनी है। ये देखें जी, ये एम की वजह से Electric Field ये रहा और इसका भी मैथमेटिकल फॉर्म जो है ना वो ये देखें जी, मैथमेटिकल फॉर्म होगा वो भी सेम वही होगा, लेकिन बस इसमें एम आ जाएगा। ओके, अब now look at the right hand side of these two equation. ये राइट हैंड साइड देखें और ये वाली राइट हैंड साइड देखें तो ये दोनों सेम है आपस में। इसका मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड भी आपस में क्या होंगी, सेम होंगी। तो इसका मतलब आप लिख सकते हैं from above two equation we can write D E L equals D E M. Okay, ठीक हो गया। अब आगे हम बढ़ते हैं। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स ड्रॉ करेंगे। Rectangular component of D E L, ये जो ये डी ई एल है इसके रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स क्या होंगे, देखें जी ये आगे दो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट, एक येलो कलर का है वो आप देख रहे हैं अलॉन्ग एक्स एक्सिस है, वो आपने यहाँ एक्स भी लिखा हुआ है, और दूसरा क्या होगा वो इसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा, वो आपने यहाँ लिख लेना है। तो अब इनके मैथमेटिकल फॉर्म लिख लेने। डी ई एल एक्स क्या होगा, D E L cos theta होगा, और डी ई एल वाई क्या होगा, D E L sine theta के इक्वल होगा। इसी तरह आपने ये दूसरे भी कंपोनेंट लिख लेने हैं डी ई एम के, तो वो एक होगा जो अलॉन्ग एक्स एक्सिस होगा वो डी ई एम एक्स होगा, और जो इसके एक ऊपर परपेंडिकुलर होगा वो डी ई एम वाई होगा। और इनके आपने मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी लिख लेने हैं। डी ई एम एक्स क्या होगा, D E M cos theta, और डी ई एम वाई क्या होगा, D E M sine theta होगा। ठीक हो गया जी। अब जी आपने क्या करना है, तमाम एक्स एक्सिस और तमाम वाई एक्सिस के रिजल्टेंट लेने हैं, यानी जितने भी कंपोनेंट अलॉन्ग एक्स एक्सिस हैं उनको सम अप कर दें, जिनके जितने भी अलॉन्ग वाई एक्सिस हैं उनको सम अप कर दें। तो पहले जी एक्स एक्सिस, तो resultant x component of electric field, तो D E X, D E L X and D E M X को आपने ऐड कर देना है।
ठीक है। अब आपने यहाँ से ये दो वैल्यूज़ यहाँ से आपने पुट कर देनी है, ये दो वैल्यू अब इनमें इंसर्ट कर देनी है। ये नेगेटिव साइन आपने यहाँ पे लगाना है because this is along negative x axis, तो जो चीज़ नेगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग होगी उसके साथ आपने यहाँ पे नेगेटिव इंट्रोड्यूस करवाना है। ब्रैकेट्स ओपन करें तो ये जो, आ, आपने पीछे पढ़ा है, अभी पीछे आप पढ़ के आए हैं कि डी ई एम और डी ई एल तो आपस में इक्वल हैं, तो इसका मतलब यहाँ भी आप डी ई एल लिख देंगे, यहाँ भी डी ई एल लिख देंगे, ये दोनों तो आपस में इक्वल हैं। ठीक हो गया जी। <clears throat> तो ये कट जाएगा। ये क्यों कटा? क्योंकि डी ई एल और डी ई एम पीछे हम स्लाइड में प्रूफ कर चुके हुए हैं कि ये दोनों आपस में क्या है, इक्वल हैं, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो डी ई एक्स जो है ना ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। ये यहाँ भी नज़र आ रहा है कि ये येलो कलर का कंपोनेंट और ये, ये रेड कलर का और ये येलो कलर का कंपोनेंट एक ही पॉइंट से ओरिजिनेट हो रहे हैं, दोनों ही क्या हैं, अपोजिट डायरेक्शन में हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। अब जी हमने अलोंग वाई एक्सिस देखना है। Similarly the resultant Y component of electric field क्या होगा, आपने इन दोनों कंपोनेंट्स को ऐड कर देना है। तो D E Y equals D E L Y plus D E M Y, इन सबको ऐड कर देना है और इनकी अब वैल्यूज़ भी आपने इंसर्ट कर देनी है। तो ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, आप देखेंगे तो ये, ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, इसलिए इन दोनों के साथ आपने पॉजिटिव साइन लगाना है। ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे इनको सम अप करेंगे तो ये सिंपली सम अप हो जाएंगे, two time D E L sine theta answer आ जाएगा। तो रिजल्टेंट फील्ड डी एक्स का ज़ीरो है लेकिन डी ई वाई का ज़ीरो नहीं है, उसका ये आंसर है। Now the magnitude of resultant electric field due to two surface element क्या होगा, इनको आपने वेक्टर सम करना है। तो देखें ये वेक्टर सम हम लेते थे, D E is equal to D E X square plus D E Y square whole under root. इनमें आपने ये वैल्यूज़ पुट कर देनी है, पीछे वाले की ये एक्स वाले की वैल्यू ज़ीरो थी और वाई वाली की वैल्यू आपने ऊपर लिखी, इसमें इंसर्ट की, तो मैथमेटिकली सॉल्व किया, तो ये रहा आपका रिजल्टेंट Electric Field इन दो एलिमेंट्स की वजह से। ओके, अब आपने यहाँ पे डी ई एल की और साइन थीटा की वैल्यू पुट कर देनी है। तो सबसे पहले आप देखें ना, ये डी ई एल की आपने वैल्यू पुट की K D Q upon R square, और साइन थीटा की भी आगे आप वैल्यू पुट करेंगे, क्योंकि आप इस ट्राइंगल को आप देखेंगे तो ये आपका परपेंडिकुलर है, ये हाइपोटेनियस है, आप इन दोनों को डिवाइड जब करेंगे तो साइन थीटा की रेशियो निकलेगी। ठीक है, अब अगले स्टेप में आपने साइन थीटा की वैल्यू भी पुट कर देनी है। देखें ये आपने साइन थीटा की यहाँ पे वैल्यू पुट की और इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंपली आंसर क्या आ जाएगा, two K D Q upon R cube और ये जी, ये जो है ना ये आर आर क्यूब बन जाएगा। ठीक हो गया, और जी वैसे ही आ गया। ओके, यहाँ तक समझ आ गई बेटा। अब आगे हम बढ़ते हैं जी, नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं।
अब आपने क्या करना है जी, अब फ्रॉम फिगर आप जानते हैं पाइथागोरियन थ्योरम आप अप्लाई करेंगे राइट एंगल ट्राइंगल के ऊपर, तो आर स्क्वायर जो होगा under root of z square plus omega square होगा। और इसी तरह आप जानते हैं कि d Q is equal to sigma omega d alpha and d omega के इक्वल होता था। ये सबसे पहली इक्वेशन थी जो हमने डिराइव की थी। अब ये दोनों वैल्यूज़ आपने क्या करनी है, वो पीछे प्रीवियस इक्वेशन में आपने पुट करनी है। तो जब आप ये प्रीवियस इक्वेशन में पुट करेंगे तो आप देखेंगे कि ये आ जाएगा टू के sigma omega d alpha d omega, और ये आर क्यूब के बजाय यहाँ पे अब ये, ये वाली वैल्यू अब आर क्यूब के बजाय आ जाएगी यहाँ पे, और पावर भी थ्री बाई टू हो जाएगी, चूँकि ये पावर वन बाई टू थी और थ्री साथ चूँकि आर क्यूब था तो ये थ्री बाई टू होगी और जी साथ वैसे ही। अब आप चाहते हैं कि पूरी, ए, पूरी डिस्क की वजह से जो Electric Field था पॉइंट पी के ऊपर वो क्या होगा, तो अब हम इसको दोनों तरफ से इंटीग्रेट कर देंगे। So to find electric field at point P due to whole distribution of charges at disk we integrate. तो जी इंटीग्रेट करेंगे, देखें जी यहाँ पे मैंने इंटीग्रेट किया, इस साइड पे भी इंटीग्रेट किया और इस साइड पे हमने दो इंटीग्रेशन करनी है, चूँकि ये देखें यहाँ दो डी इन्वॉल्व हैं, यहाँ पे दो वेरिएबल होंगे, एक डी अल्फ़ा होगा वेरिएबल और एक डी ओमेगा होगा, लिहाजा इंटीग्रेशन भी इन्हीं दो पे लगेंगी। ये डी अल्फ़ा और डी ओमेगा वाली टर्म्स वेरिएबल हैं, इनके अलावा जितनी भी टर्म्स होगी वो कांस्टेंट होगी, आप उनको इंटीग्रेशन के बाहर लिख सकते हैं, जैसे ये लिखी हुई हैं टू जी के सिग्मा, ये कांस्टेंट टर्म्स हैं, इंटीग्रेशन से बाहर आ गई। बाकी आपने ये टर्म्स को पहली दफ़ा इंटीग्रेशन ओमेगा पे लिखना है, ये वेरिएबल है, और दूसरी दफ़ा आपने इंटीग्रेशन लिखनी है डी अल्फ़ा पे, ये भी वेरिएबल है। लिमिट्स लेनी है जी, लिमिट्स आप ज़ीरो से पाई लेंगे, चूँकि आप सर्कल को जो है ना वो, अ, वन हंड्रेड एटी डिग्री पे आप दूसरा एलिमेंट लाई कर रहा है, तो एल एलिमेंट और एम एलिमेंट के दरमियान जो एंगल है, चूँकि ये दोनों एक दूसरे के सिमेट्रिकली अपोजिट हैं, इसलिए अपोजिट लाइन में जैसे आप जानते हैं कि वन एटी का एंगल होता है, इसलिए आप यहाँ इसकी लिमिट लेंगे ज़ीरो से पाई, ठीक है। और इसकी लिमिट में ये सीन है कि आप का ये जो ओमेगा है, ये यही कह लें, ये इसकी वैल्यू मिनिमम कितनी हो सकती है, ज़ीरो हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी वैल्यू कितनी हो सकती है, ये डिस्क के रेडियस के इक्वल होगी। इससे आप ज़्यादा लेंगे तो आप ये कह सकते हैं कि जो चा-, जो पॉइंट आप कंसीडर कर रहे हैं या जो वो आप सर्कल कंसीडर कर रहे हैं वो क्या हो जाएगा, वो, अ, डिस्क से आउट हो जाएगा। इसलिए आपने आर तक रहना है, आर से बाहर नहीं जाना। अब आप इंटीग्रेशन जब परफॉर्म करेंगे तो ये देखें, ये इ-, इ-, इस वाले इंटीग्रेशन पहले देखते हैं कि इसकी इंटीग्रेशन क्या है। तो ये देखें आप जब ये डिफरेंशियल इंटीग्रल से कट जाएगा तो upper limit minus lower limit जब आप अप्लाई करेंगे तो आंसर इसका क्या आएगा, पाई आ जाएगा, ठीक है। ये पाई भी हमने ऊपर पुट कर देना है। देखें ये यहाँ पे पहले पाई नहीं था, अब यहाँ पे ये देखें ये पाई आ गया, यानी आपने ये वैल्यू इसकी पुट कर दी इस, इस इंटीग्रल की, तो वो चूँकि कांस्टेंट है वो इंटीग्रेशन से आउट होके यहाँ लिखा जाए।
जी। अब ये इंटीग्रेशन सेकंड इंटीग्रेशन रह गया, इसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए ये जो टू है ना, आपको, आप इसको ज़रा ब्रैकेट के अंदर और इंटीग्रेशन के अंदर ले जाइए ज़रा देखें। तो ये एक मैथमेटिकल ट्रिक कह लें एक तरह का। तो यहाँ ज़रा देखें, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये नीचे वाली टर्म को आप क्या कर गए, आपने ऊपर कर लिया। नीचे वाली जो ये बटे के नीचे वाली टर्म थी आप इसको ऊपर ले गए तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, माइनस, जबकि इधर माइनस थी इधर पॉजिटिव थी। आप टर्म को ऊपर ले गए तो वो क्या होगी, माइनस होगी। अब आप देख रहे हैं कि जी इस वाली टर्म का डेरिवेटिव ये पीछे पड़ा हुआ है, ठीक है, तो एक टर्म का डेरिवेटिव आगे पड़ा हुआ है, तो उसको उसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, इसकी पावर में वन ऐड करेंगे और उसी से ही क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ये देखिए ये सारी वो टर्म लिखी है, इसकी पावर में एक ऐड हुआ हुआ है और इस सारी टर्म से आपने इसको क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है और लिमिट भी लगानी है ज़ीरो से आर। ओके जी, ठीक हो गया, यहाँ तक समझ लगी। अब आगे बढ़ते हैं जी। अब आपने क्या करना है, ये इस पे आपने लिमिट अप्लाई करनी है। आपने थोड़ा इसको सॉल्व किया तो ये plus three by two plus minus three by two plus one minus one by two के इक्वल होता है, और चूँकि ये टर्म बटे के नीचे थी तो ये माइनस टू आ जाएगा यहाँ पे। और अब आप देखेंगे, अब आपने क्या करना है, इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करनी है। So upper limit minus lower limit, आपने लिमिट किसके ऊपर लगाई लगानी है, जो चीज़ वेरिएबल है। वेरिएबल कौन है, ओमेगा है। ओमेगा को रिप्लेस करना है आपने आर के साथ और ओमेगा को ही रिप्लेस करना है ज़ीरो के साथ। तो इसकी सिंप्लीफिकेशन करते जाएंगे, ये थोड़ी आपने सिंप्लीफिकेशन की तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें ये देखें, ये सिंप्लीफाई होके ये जी के ओमेगा टाइम माइनस टू और ये आ गया one over under the root R square Z square plus R square into minus one over Z bracket close. Okay, अब आपने क्या करना है, इस z को आप पहले आप इस माइनस को अंदर ले जाएंगे और ये z को भी अंदर ले जाएंगे। तो यहाँ देखेंगे क्या होगा, ये z अंदर चला गया, ये देखें ये z अंदर गया तो इसके साथ मल्टीप्लाई हुआ तो ये z one multiply by z z आ गया, और जब इससे मल्टीप्लाई हुआ तो ये वन आ गया, z z से कैंसिल हो गया। अब आपने क्या करना है, ये माइनस साइन को भी अंदर भेज दिया। जब आप माइनस साइन को जब अंदर भेजते हैं तो इन दोनों का ऑर्डर रिवर्स हो जाता है, वन पहले आ जाएगा और ये बाद में, ये देखें ऑर्डर रिवर्स हो गया है, यहाँ पे नहीं था, यहाँ ऑर्डर रिवर्स हो गया क्योंकि नेगेटिव साइन अंदर चला गया, ठीक हो गया। तो ये आपने क्या किया, अब आपने के की वैल्यू पुट कर दी है। देखें यहाँ पे आपने के की वैल्यू पुट की और ये टू और इस फोर से कैंसिल होगा, ये वाला पाई इस पाई से कैंसिल होगा, तो आपके पास फाइनल जो रिजल्ट आएगा, जो Electric Field का जो एक्सप्रेशन है वो ये निकलेगा, one over four epsilon naught into sigma और ब्रैकेट में है one minus z upon under root of z square plus r square. Okay, ये मेन एक्सप्रेशन है और इसको आपने ज़रा ज़हन में रखना है, इसी की बेसिस पे बहुत सारे न्यूमेरिकल भी आ सकते हैं आपको। तो अब एक स्पेशल केस लेके चलते हैं जी। जी स्पेशल केस है when r is very very larger than z, r की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो, z की वैल्यू बहुत छोटी हो, तो फिजिक्स में जो चीज़ बहुत छोटी हो जाए वो that is nearly equal to zero. अब आपने जहाँ जहाँ आपको यहाँ z नज़र आ रहा है, यहाँ भी और ऊपर भी और नीचे भी, यहाँ पे आपने ज़ीरो पुट कर देना है। तो जब आपने यहाँ ज़ीरो पुट करेंगे तो ये टर्म वैसे ही वैनिश हो जाएगी, ये ज़ीरो आ जाएगी, ठीक है, और बाकी टर्म को आपने एज इट लिख देना है, सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो ये रहा आपका Electric Field की वैल्यू। सॉरी ये, ये फोर नहीं है, यहाँ टू है, क्योंकि ये इस टू को मैंने इस टू से, इस फोर से कैंसिल कर दिया था, तो यहाँ पे ये फोर लगा है, that is not four, it is two, one over two. तो यहाँ भी वन ओवर टू है, यहाँ भी वन ओवर टू है। ये आपने ज़रा ज़हन में रखना है कि यहाँ पे ये वाली जो वैल्यू है ये फोर नहीं है, इट इज़ एक्चुअली टू। तो ये मैं इसको, ये कट गई, ये असल में मैंने इसको यहाँ पे टू लिख दिया, ये टू है, ठीक है। तो आपने इसको ज़हन में रखना है कि ये फोर नहीं है, ये, ये मैंने इसको कैंसिल कर दिया, तो ये असल में ये यहाँ पे क्या है, असल में ये टू है, ठीक है। तो इसी तरह ये आपका क्या आ गया। अब ये रिजल्ट क्या शो करता है, Thus the electric field becomes like that of uniform sheet of charges of infinite extent. मतलब ये है कि ये जो रिलेशन निकला है ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि आप एक यूनिफॉर्म शीट ऑफ चार्जेस लें, जो आपने पीछे एक केस डिस्कस भी किया हुआ है आई थिंक प्रीवियस क्लासेस में, तो उसमें आप एक शीट लेते थे तो उसका रिजल्ट भी यहाँ ये इस तरह का आता था, one over two epsilon naught time sigma. Mean अगर आप इस चार्ज को, आर को बहुत बड़ा कर देते हैं तो ये जो टर्म है ये रिड्यूस हो जाएगी बिल्कुल एक शीट के, शीट ऑफ चार्जेस की तरह। ठीक हो गया। तो स्टूडेंट ये था आज का टॉपिक, उम्मीद है आपको समझ आई होगी। अगर आपको कुछ मसला हो या कोई डिस्कशन करनी हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। Thank you very much for your cooperation. अल्लाह हाफिज़।